नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं और इमरजेंसी में कभी उनका पेट फूलता है या फिर पेट में ऐंठन है, मरोड़ है या फिर गैस पास नहीं हो रहा है या फिर लैट्रिन नहीं हो रहा है और बच्चा बहुत रो रहा है, तो आपको मैं ऐसी सिरप के बारे में बताने वाला हूँ इस वीडियो में, जैसे उसकी तकलीफ़ें दूर हो सकती हैं कुछ ही देर में, अगर डॉक्टर आपके आसपास में नहीं है तो। और अगर डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट या फिर हॉस्पिटल अगर आपके आसपास है तो उसको सबसे पहले आप दिखा दीजिए। तो दोस्तों, इमरजेंसी के लिए मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ, तो वीडियो को ज़्यादा लंबा ना करते हुए चलिए स्टार्ट करते हैं। और उससे पहले अगर आप वीडियो पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आगे के ऐसे नई-नई जानकारी के वीडियो आपको मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको Ranydol spas syrup के बारे में बताने वाला हूं, जो कि लीफोर्ड कंपनी बनाती है और इसकी प्राइस फिफ्टी रुपीज़ होते हैं। दोस्तों, ये सिरप से आप लगभग दो साल से छः साल तक के बच्चों को पिला सकते हैं। इस सिरप को दो साल से कम उम्र के बच्चों को अगर पिलाना हो तो आप पहले फार्मासिस्ट या फिर किसी डॉक्टर से सलाह लेकर ही पिलाएं। दो से पाँच साल के बच्चों में आप इसको ढाई एम एल या फिर पाँच एम एल पिला सकते हैं। इससे अगर जी मालिश भी कर रहा है बच्चों में तो भी आप इसको पिला सकते हैं, या फिर जैसे कि उल्टी लग रही है तो भी आप पिला सकते हैं। इसको पिलाने का सबसे बढ़िया समय होता है खाली पेट। अगर खाली पेट है तो दवा जल्दी से पचती है और pet dard में जल्दी से राहत देती है। तो दोस्तों, वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, और अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आगे का वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और नई-नई जानकारियों से आप अपडेट रहिए।